जौब संबन्दी अपडेट पाने के लिए नवजागरती यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें नमस्कार साथियों स्वागत है आपका नवजागरती यूटूब चैनल में जहां मैं लाता रहता हूं आपके लिए नई नई चौब की चार्कारी और आज की जो नई चौब है वो हर्याणा इस्टेट लेगल सर्विसेज अथौर्टी द्वारा इस्टेनोग्राफर और किलर्क के पद के लिए नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है हर्याणा इस्टेट लेगल सर्विसेज अथौर्टी ने इस्टेनोग्राफर और किलर्क की भर्ती के लिए टेंप्रेर की और कॉंट्रेक्ट बेस पर ब्यग्यप्ती जारी की है लेकिन पदों की रेगुलर वनी रहने की संभावना की जाती है और्गेनेजेशन का नेम हर्याना स्टेट लेगल सर्विसेज अथौर्टी जाब लोकिशन भीवानी हर्याना है पोश्ट का नेम स्टेनोग्राफर स्टेनोग्राफर पत की लिए एजूकेशनल क्वालिफिकेशन educational qualification graduate from a recognized university किसी भी recognized university से graduate होना चाहिए या उसके समकप्च युगता हो और English short end में 100 सब्द प्रत मिनट की गती होनी चाहिए और English type में 20 सब्द प्रत मिनट की गती होनी चाहिए age limit इसमें minimum 18 years, 18 बर्स होना चाहिए और अधिक्तम उम्र 42 बर्स जो 15 जनवरी 2018 को calculate की जाएगी नमबर अब बैकेंसी पदों की संख्या इसमें टोटल पद एक है पोश्ट का नेम clerk, clerk के पद के दिए educational qualification, graduation, degree या उसके समकप्च एक्युविलेंट हो और हिंदी टाइप में 25 सब्ध प्रत मिनट की गती और इंग्रिश टाइप में 30 सब्ध प्रत मिनट की गती होनी चाहिए एज लिमिट इसमें भी कम से कम अठारे बर्स और अधिकतम उम्र 42 बर्स निर्धारित की गई है जो पंदर एक 2008 को कैलकुलेट की जाएगी नंबर ओप्रेकेंसी पदाओ की टोटल संख्या इसमें तीन है हर्यान इस्टेट लीगल सर्विस अथॉर्टी द्वारा सेलेक्शन प्रोसेस चैनिडिट सेलेक्शन बिल भी हैपनिंग एज पर रेटन टेस्ट रेटन टेस्ट की आदार पर इसमें सेलेक्शन किया जाएगा इस्टेनोग्राफी टेस्ट शेल्वी हेल्ड एट हल्वासिया विद्या बिहार सीनियर सेकेंडरी स्कूल रोतागेट बेवानी एट टू पीम ऑन 23 जैनुवरी 2018 इस्टेनोग्राफी का टेस्ट विवानी में हल्वासिया विद्या बिहार सीनियर सेकेंडरी स्कूल में 23 तारीक को दो बजे कराई जाने की संभवना है और क्लर्क का टेस्ट 24 जैनुवरी 2018 को हल्वासिया विद्या बिहार सीनियर सेकेंडरी स्कूल रोतागेट बेवानी पर कराई जाने की संभागना है एप्लिकेशन फी इसमें देर इस नो एप्लिकेशन फी इसमें कोई भी एप्लिकेशन फी जमा नहीं करनी है हाउ टो एप्लाई एप्लाई कैसी करना है एच्छको और युग विद्वार प्लेन पेपर पर नोटिफिकेशन में मांगी गई डेटेल के साथ आवशक सच्छक योगता के प्रमाण पत्रों की अटेस्टेट फोटो कॉपी और खुद का लेटेस्ट फोटोग्राफ के साथ सचेप जिला लीगल सर्विसेज प्रादिकरण बेवानी हर्याना के पती पर रेइस्टर्ड या बाई हेंड आविदन करना चाहिए लाश्टेट ओप रेइस्टेशन आविदन पत्र जमा करने की अन्तिम्तिती 15 जनबरी 2018 है इससे अधिक जानकारी के लिए ओफिसेल वेबसाइट और पूरी नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ने की बाद ही आपको आविदन करना भी चाहिए और इसकी नोटिफिकेशन का लिंक में अपने डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा जहां से आप डिरेक्ट नोटिफिकेशन को देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं इसी तरह जौब के डेली अपडेट पाने के लिए नबजागरती यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें प्रेस करें बेल के आईकोन को सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें दोस्तों की साथ सेयर करें